लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया में असत्य पर सत्य की विजय को लेकर हिंदुओं के प्रमुख दशहरे के पर्व को लेकर सोमवार को पलिया के रामलीला मैदान में कोविड 19 के संक्रमण के चलते सरकार की गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए रावण का दहन किया गया। इस मौके पर सरकार की गाइडलाइन के अनुसार ही मेले में किसी तरह की कोई भी दुकानें नहीं लगाई गई और साथ ही मेले में रावण का दहन देखने आने वालों को मास्क लगाना जरूरी किया गया। साथ ही लगातार सैनिटाइजर का भी प्रयोग किया गया। इसके अलावा मेले में पैंसठ साल के बुजुर्गों और बच्चों को आने पर पूरी तरह से रोक लगाई गई। वहीं इस दौरान मौके पर पलिया सीओ और कोतवाल भानु प्रताप सिंह सहित पूरी फोर्स मौजूद रही, जो लगातार लोगों को कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए एहतियात बरतने की अपील कर रही थी। बातचीत में रामलीला कमेटी के अध्यक्ष ने बताया कि कोविड 19 के संक्रमण के चलते हमें सरकार की गाइडलाइन का पालन किया है, जिसमें हमने पूरी तरह से गाइडलाइन के अनुसार ही सारे प्रतिबंध किए हैं, जिसमें हमने जहां पहले विशाल रावण तैयार किया जाता था, लेकिन अब 15 फुट का रावण बनाकर ही उसका दहन किया गया है।